Hello my dear students and welcome back to the channel. आज के क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे अपना CORPORATE ACCOUNTING, जो कि ओडिशा के सेमेस्टर नंबर 3 का पेपर है। दिल्ली यूनिवर्सिटीज के अंदर सेमेस्टर नंबर 2 में दिया हुआ है और बाकी डिफरेंट यूनिवर्सिटीज के अंदर अलग-अलग सेमेस्टर्स पे है। तुम चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी से क्यों ना बिलोंग करते हो, तुम आराम से ये प्लेलिस्ट से पढ़ाई शुरू कर सकते हो। हम पिछले क्लासेस के अंदर इशू ऑफ शेयर्स स्टार्ट कर दिए थे, जहां पे हम पढ़े थे issue of shares payment in lump sum. आज के क्लास में हम सेकंड पॉइंट पढ़ेंगे जिसका नाम होगा issue of shares payment in instalments. ठीक है, तो हेडिंग करना point number 2, issue of shares payment in installments. Issue of shares payment in installments. In lump sum का मतलब था जब एक बार में पूरा पैसा दिए, that is called as in lump sum. तो जब 10 रुपए का शेयर है और कंपनी पूरा 10 रुपए उसी समय मांगता है at the time of the application, then that is called as in lump sum. In instalment का मतलब है जब कंपनी धीरे-धीरे करके पैसा मांगता है। सपोज 10 रुपए का शेयर है, कंपनी एप्लीकेशन के समय मांगता है लेट्स से 3 रुपीज, फिर कंपनी मांगता है फिर से 4 रुपए और फिर 3 रुपए। तो जो पहला मांगता है कंपनी पैसा उसको बोलते हैं एप्लीकेशन मनी, सेकंड को बोला जाता है अलॉटमेंट और उसके बाद वाले को बोला जाता है कॉल्स। क्लियर? तो पहला हो गया एप्लीकेशन, सेकंड हो गया अलॉटमेंट और तीसरा हो गया कॉल्स। अगर चौथा रहा बाय चांस तो तीसरे वाले को बोलेंगे फर्स्ट कॉल और फोर्थ को बोलेंगे सेकंड कॉल। क्लियर है ये? तो इंस्टॉलमेंट का मतलब है धीरे-धीरे करके पैसा लेना, that is application, allotment and calls. अब इसमें भी दो है, या तो एट पार होगा या एट प्रीमियम होगा। ठीक है, तो हेडिंग करना है इसके अंदर point number A, at par. तो एट पार का मतलब है जब 10 रुपए का शेयर हम लोग 10 रुपए में इश्यू कर रहे हैं, that is called as at par. Clear? तो सबसे पहला एप्लीकेशन का पैसा मिलेगा।
On receipt of application, application का पैसा मिला, एप्लीकेशन का पैसा मिलेगा तो एंट्री होगा bank account debited to equity share application account, bank account debited to equity share application account, right. अब उसके बाद हम शेयर अलॉट करेंगे on issue of shares. Shares issue करते समय एप्लीकेशन का पैसा डेबिट होगा और शेयर इश्यू करेंगे तो जो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन का पैसा आया था उसको हम पहले क्रेडिट किए थे, बाद में उसको अभी डेबिट कर रहे हैं और उसके बदले शेयर दे रहे हैं, तो आएगा to equity share capital account. Clear? तो पहला एंट्री हो गया एप्लीकेशन का पैसा मिला, सेकेंड एंट्री हो गया एप्लीकेशन का जो पैसा मिला उसके बदले हम लोग शेयर्स अलॉट किए। क्लियर? नेक्स्ट थर्ड, थर्ड आता है अब हम अलॉटमेंट का पैसा मांगेंगे ऑन अलॉटमेंट ड्यू, मतलब हम अलॉटमेंट का पैसा मांगेंगे। तो जब हम अलॉटमेंट का पैसा मांगेंगे तो अलॉटमेंट का पैसा फ्यूचर में मिलेगा तो हमारे लिए वो एसेट है, डेबिट होगा। Equity share allotment account debited, और किस चीज का पैसा मिल रहा है? इक्विटी शेयर कैपिटल का। तो ये अलॉटमेंट का पैसा ड्यू हुआ है, अभी मिला नहीं है, एप्लीकेशन अलॉटमेंट का पैसा ड्यू हुआ है, ठीक है। अब जब अलॉटमेंट का पैसा मिलेगा ऑन रिसीट ऑफ या फॉर अलॉटमेंट रिसीव कर दो, फॉर अलॉटमेंट रिसीव, तो अलॉटमेंट का पैसा मिलेगा तो बैंक डेबिट होगा, to equity share allotment यहाँ डेबिट किए थे, अब वो पैसा मिल गया तो एसेट नहीं रहा तो वो क्या होगा, क्रेडिट होगा। क्लियर। नेक्स्ट, अब सेम प्रोसेस, फर्स्ट कॉल का पैसा ड्यू होगा, फिर फर्स्ट कॉल का पैसा रिसीव होगा। फॉर फर्स्ट कॉल ड्यू, और फिर लास्ट में होगा फॉर फर्स्ट कॉल रिसीव। अब ड्यू का एंट्री वही होगा जो अलॉटमेंट ड्यू का एंट्री है, ठीक है, खाली अलॉटमेंट की जगह वर्ड आ जाएगा फर्स्ट कॉल। तो एंट्री होगा equity share first call account debited to equity share capital. तो एंट्री होगा equity share first call to equity share capital. और लास्ट में जब पैसा मिल जाएगा फर्स्ट कॉल का, bank account debited to equity share first call account. Clear? तो एंट्री में ध्यान देना, एप्लीकेशन का पैसा पहले मिलता है और बाद में हम उसके बदले शेयर्स अलॉट करते हैं। उसके बाद एप्लीकेशन के एंट्री को छोड़ के बाकी सारे एंट्री में पहले ड्यू होगा, बाद में रिसीव होगा, फिर पहले ड्यू होगा, बाद में रिसीव होगा, ठीक है। लेकिन ये जो एप्लीकेशन का एंट्री है पहले रिसीव हो रहा है यहाँ पे, तो एप्लीकेशन का एंट्री में पहले रिसीव होता है, बाकी सब में पहले ड्यू होता है फिर रिसीव होता है। क्लियर है ये? तो it was issue of shares payable at par, par में पैसा देना था, ठीक है, मतलब 10 का शेयर 10 में इश्यू हुआ है। अब अगर हम यहाँ पे ध्यान देंगे तो तुम ध्यान देना, इक्विटी शेयर एप्लीकेशन जो अकाउंट है, एक बार क्रेडिट हुआ, एक बार डेबिट हुआ, राइट, तो कैंसिल हो जाता है ये। वैसे ही इक्विटी शेयर अलॉटमेंट एक बार डेबिट हुआ, दूसरी बार क्रेडिट हुआ, तो ये भी cancelled. Next equity share first call एक बार डेबिट हुआ, एक बार क्रेडिट हुआ, तो ये भी कैंसिल। तो बचता क्या है हमेशा, हमेशा एंट्री में बचेगा bank account debited to equity share capital, हमेशा एंट्री यही बचेगा, ध्यान देना। जैसे ये दो एंट्री है, एक ये वाला एंट्री और एक ये वाला एंट्री, अगर ये दोनों को हम समराइज करेंगे तो equity share application application cancel हो जाएगा, बचेगा क्या, bank to equity share capital. वैसे यहाँ पर भी एंट्री क्या बचेगा, अलॉटमेंट अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगा, एंट्री बचेगा bank account debited to equity share capital. और यहाँ पे भी same equity share first call, equity share first call cancel हो जाएगा, बचेगा bank to equity share capital. Clear है ये? और यही चीज अगर एट प्रीमियम में रहे, यही चीज अगर एट प्रीमियम में रहे तो प्रीमियम कहाँ पर है हमको देखना पड़ेगा। और अगर कुछ नहीं बोला है तो हम ये मानेंगे कि प्रीमियम जो है वो अलॉटमेंट में होगा, राइट। तो प्रीमियम जहाँ पे बोला है वहाँ पे आएगा। अगर प्रीमियम एप्लीकेशन में बोला है तो फिर एप्लीकेशन का एंट्री में टू सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अगर अलॉटमेंट के एंट्री में बोला तो अलॉटमेंट में आएगा और फर्स्ट कॉल में बोला तो फर्स्ट कॉल में आएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखा दे रहा हूँ क्योंकि मैक्सिमम एंट्रीज में अलॉटमेंट में ही होता है। क्लियर? तो सेम एंट्री पूरा सेम है, देखो सब कुछ सेम है, सिर्फ एट प्रीमियम में क्या होता है, अलॉटमेंट ड्यू में टू सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा। क्लियर? तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हो तुम। आई होप कि तुम ले लियोगे स्क्रीनशॉट और इसको नोट डाउन कर लेना। एट पार का जो एंट्री होता है एट प्रीमियम में भी वही एंट्री है, बस टू सिक्योरिटी प्रीमियम जो है वो एक्स्ट्रा आएगा in case of issued at premium. Clear? अब हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, देखना। Star Limited invited application for 10,000 shares of 10 each. The amount was payable 3 on application, balance on allot, 4 on allotment and balance 3 on first call. The shares were fully subscribed and all money duly was duly received. Pass necessary journal entries. ठीक है, ये सेम क्वेश्चन हम पिछले क्लास में किए थे, याद है? सेम क्वेश्चन किए थे हम, ठीक है। अब अगर मैं इसी क्वेश्चन को चेंज करूँ तो सोच लो ये 10 का शेयर अगर एट प्रीमियम होता 2 रुपीस का, ठीक है, तो इसके एंट्रीज कैसे होंगे, ठीक है। एप्लीकेशन का 3, अलॉटमेंट का 4, 7 रुपया हो गया। फर्स्ट कॉल को मैं चेंज कर दे रहा हूँ, फर्स्ट कॉल हो गया 5 रुपीज। क्लियर? तो 3 on application, 4 on allotment and 5 on first and final call. Clear? अब क्वेश्चन में अगर बताया हुआ है प्रीमियम कहाँ पर है तो हम प्रीमियम वहीं पर मानेंगे, लेकिन अगर क्वेश्चन में पता नहीं चल रहा प्रीमियम कहाँ पर है, जैसे इस क्वेश्चन में पता नहीं चल रहा कि प्रीमियम का 2 रुपए कब लिए हैं, तो हम यही मानेंगे कि प्रीमियम का जो 2 रुपए है वो अलॉटमेंट में होगा। क्लियर? तो एंट्री करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला एंट्री, एप्लीकेशन का पैसा मिलेगा, bank account debited to equity share application, दस हजार इंटू तीन, तीस हजार। तो ये सेम एंट्री है जो होता था पहले भी। नेक्स्ट, इक्विटी शेयर एप्लीकेशन के बदले हम जो पैसा मिला उसके बदले शेयर देंगे। एंट्री होगा equity share application to equity share capital. Clear. Next, next है शेयर अलॉटमेंट ड्यू। कितना रुपए का शेयर अलॉटमेंट रखना? चार रुपए का, उसमें दो रुपया कैपिटल का, दो रुपया प्रीमियम का। ठीक है, दस हजार इंटू चार, चालीस हजार, टू इक्विटी शेयर कैपिटल, दस हजार इंटू दो, टू सिक्योरिटी प्रीमियम, दस हजार इंटू टू। क्लियर। इसके बाद अलॉटमेंट का पैसा मिलेगा, bank account debited to equity share allotment account, same forty thousand and forty thousand. Clear. तो एंट्री में खाली क्या चेंज हो गया, ये टू सिक्योरिटी प्रीमियम आया है। ठीक है, next point number five. Point number five है, अगर अलॉट, कॉल का पैसा ड्यू करेंगे तो equity share call account debited to equity share capital five, ten thousand into five, fifty, fifty. And last call का पैसा मिलेगा, bank to equity share call, पचास हजार, पचास हजार। क्लियर है ये? तो ध्यान देना यहाँ पे कि जब भी प्रीमियम का अमाउंट बताया नहीं कि कहाँ पर है, अगर बताया है एप्लीकेशन में है तो एप्लीकेशन में लिखेंगे, अलॉटमेंट में है तो अलॉटमेंट में लिखेंगे, कॉल में है तो कॉल में लिखेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन में नहीं बताया है कहाँ पर है तो हम हमेशा एज्यूम करेंगे कि वो अलॉटमेंट में ही होगा। क्लियर। इसके बाद सेम टाइप का एक क्वेश्चन और भी है, ये तुम्हारे लिए होमवर्क रहेगा, मैं थोड़ा क्वेश्चन रीड करके समझा देता हूं खाली। Stylon Limited issued 1 lakh equity shares of 10 each.
At a premium of 5, तो 10 प्लस 5 15 में हम शेयर इशू किए हैं। Payable 8 पर शेयर ऑन एप्लीकेशन, 8 रुपया एप्लीकेशन का, तो 7 रुपया होगा अलॉटमेंट का, है ना। 7 रुपया जो अलॉटमेंट का है उसमें प्रीमियम भी है, कितने का, 5 रुपए का, तो कैपिटल 2 रुपए होगा और प्रीमियम होगा 5 rupees. The issue was subscribe and shares were issued to the applicant. Pass necessary journal entries. करके देख ही लेते हैं, बहुत इजी है, चार ही एंट्री होगा। फर्स्ट एंट्री, एप्लीकेशन का पैसा मिलेगा, bank account debited to equity share application account, 1 lakh into 8, 8 lakhs, right. Second entry, application का जो पैसा मिला उसके बदले शेयर अलॉट करेंगे, clear, equity share application to equity share capital. Next, allotment due होगा, equity share allotment to equity share capital to security premium. तो टोटल कितना मिलेगा, 7 लैक्स, उसमें से 2 लाख जो है वो कैपिटल का है और 5 लाख रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम का है। Bank to equity share allotment, clear, bank to equity share allotment 7 lakhs, 7 lakhs, clear. So this was all about issue of shares, payment in installment. पार भी पढ़े हम लोग और प्रीमियम भी पढ़े, ठीक है। आने वाले क्लासेस के अंदर हम इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। अभी बहुत बड़ा चैप्टर है ये और बहुत सारे टॉपिक्स बचे हुए हैं, नेक्स्ट क्लास में उसको कंटिन्यू करेंगे। अभी के लिए इतना, thank you and bye bye.